मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस कविता की व्याख्या पढ़ेंगे वह है yeh deep akela. यह कविता अज्ञेय जी के द्वारा रचित है। इस कविता के माध्यम से अज्ञेय जी मानव में एकता की चेतना को लाने का प्रयत्न करना चाहते हैं। इस कविता में कवि ने मनुष्य को दीप के रूप में प्रकट किया है। उनका मानना है कि जिस प्रकार दीप अंधकार को मिटाने का काम करता है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी समाज में अंधकार को मिटाने का काम कर सकता है। तो पहली पंक्ति में वो क्या कहते हैं कि yeh deep akela स्नेह भरा है, गर्व भरा मद माता पर, इसको भी पंक्ति को दे दो। तो इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार दीप तेल से भरा होता है और ठीक उसी प्रकार मनुष्य के हृदय में भी स्नेह भरा होता है। जिस प्रकार बहुत सारे दीपों को पंक्ति में अगर लगा दिया जाए तो अंधकार समाप्त हो जाता है, ठीक उसी प्रकार अगर मनुष्य भी गर्व से भरकर एकजुट होकर समाज के लिए काम करे तो समाज तथा देश को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। आगे कवि क्या कहते हैं कि यह जन है गाता गीत जिन्हें, फिर और कौन गाएगा, पनडुब्बा ये मोती सच्चे, फिर कौन कृति लाएगा। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहते हैं कि अगर हम मिलकर गीत नहीं गाएंगे तो कौन गाएगा। यहाँ पर गीत, गीत से समाज कल्याण के लिए प्रयोग किया गया है। अर्थात अगर हर व्यक्ति मिलकर समाज कल्याण के बारे में नहीं सोचेगा तो और कौन सोचेगा। यहाँ पर कवि एक उदाहरण देकर कहते हैं कि अगर पनडुब्बा पानी में गोता नहीं लगाएगा तो सच्चे मोती कौन लाएगा। ठीक इसी प्रकार अगर व्यक्ति समाज की भलाई के बारे में नहीं सोचेगा तो और कौन सोचेगा। आगे कवि कहते हैं कि यह समिधा ऐसी आग हठीला बिरला सुलगाएगा। कवि इन पंक्तियों में कहते हैं कि एक और उदाहरण देकर कहते हैं कि यह समिधा, समिधा यानी कि हवन की लकड़ी। इन पंक्तियों में कवि का कहना है कि जिस प्रकार हवन की लकड़ी जलने के बाद अंधकार को दूर करती है, इसी प्रकार मनुष्य भी एक लकड़ी के ही समान है जो समाज में अंधकार को दूर करके रोशनी फैलाने का काम कर सकता है। आगे कवि कहते हैं कि यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित। इन पंक्तियों में कवि ने मनुष्य को अद्वितीय बताया है और समाज का हर व्यक्ति, मैं, आप, सब अद्वितीय हैं जो स्वयं विसर्जित होकर समाज को रोशन करने का काम करते हैं।
आगे फिर से कवि इन्हीं लाइनों को रिपीट कर कर कहता है कि यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता पर, इनको भी पंक्ति को दे दो। आगे है यह मधु है स्वयं काल की मोना का युग संचय। यानी कि इन पंक्तियों में कवि क्या कहते हैं कि जिस प्रकार मधुमक्खी को शहद बनाने में और उसको उसका संचय करने में वर्षों का समय लगता है, ठीक इसी प्रकार मनुष्य को भी एकत्र होने में तथा समाज के हित के कार्यों में वर्षों का समय लगेगा। आगे लाइनों में कहते हैं कि यह गोरस जीवन काम धेनु का अमृत पूत पै। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि जिस प्रकार गाय का दूध, गोरस यानी गाय का दूध प्रत्येक बच्चे के लिए अमृत के समान होता है, ठीक उसी प्रकार जलता हुआ दीपक भी अंधकार को मिटाने के लिए अमृत का काम करता है। आगे है यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को ताकता निर्भय। यानी कि जिस प्रकार अंकुर धरती को फोड़कर बाहर निकलता है और निर्भय होकर सूरज को ताकता है, ठीक इसी प्रकार यह दीपक भी जलता है और अंधकार को दूर भगाता है और अंधकार को ताक ताक कर उसे दूर भगाने का काम करता है। यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्मा आयुध, इसको भी शक्ति को दे दो। इन पंक्तियों में कवि क्या कहते हैं कि यहाँ दीपक को कवि ने बताया है कि यही शंभु है, ब्रह्मा है, यानी कि जिस प्रकार ईश्वर सृजन करता है और इसी प्रकार प्रतिभाशाली व्यक्ति भी सृजन कर सकता है, यानी कि ये भगवान का रूप है। yeh deep akela स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति को दे दो। आगे कवि कहते हैं कि यह वह विश्वास नहीं जो अपना लघुता में भी कापा। इसका कहने का क्या अर्थ है कि मनुष्य के मन में यह वह विश्वास नहीं है जो अपने को छोटा देखकर कांपने लगे, यानी कि मनुष्य के मन में चाहे छोटा सा ही विश्वास क्यों ना हो, यह भी समाज के अंधकार को मिटा सकता है। आगे है वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहते हैं कि यह दीपक उस मनुष्य के समान है जिसने दूसरों को रोशन करने के लिए ना जाने कितनी ही पीड़ा सहन की है। आगे कवि कहते हैं कि कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुधुआते कड़वे तम्मे। इन पंक्तियों में कवि क्या कहते हैं कि जिस प्रकार एक दीपक अंधकार से लड़कर चारों ओर रोशनी फैलाता है, ठीक उसी प्रकार एक मनुष्य भी समाज में फैले अंधकार रूपी अपमान, क्रोध, बुराई से लड़कर समाज को रोशन करने का काम करता है। यह सदा द्रविड़ चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र। इन पंक्ति में कवि कहते हैं कि समाज को रोशन करने के लिए मनुष्य सदैव जागरूक रहता है और समाज में फैले अंधकार को दूर करने के लिए अपनी आंखों को खुला रखता है।
उलंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा, जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धा में, इसे भी पंक्ति को दे दो। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहते हैं कि मनुष्य हमेशा दूसरों की मदद के लिए अपनी दोनों बाहों को खोलकर तैयार खड़ा हुआ है। उनका कहने का अर्थ है कि जो जिस मनुष्य में जिज्ञासा, बुद्धि और श्रद्धा से भरा हुआ है, ऐसा मनुष्य समाज कल्याण के लिए एक साथ आगे बढ़कर कदम बढ़ाना चाहिए। यानी कि ऐसे लोगों को सामने आकर जिनमें की श्रद्धा हो, भक्ति हो, बुद्धि हो, जिज्ञासा हो, ऐसे लोग अगर सामने आएंगे, एक कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, तो हमारे समाज को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। आगे कवि उन्हीं लाइनों को रिपीट करके कहते हैं कि yeh deep akela स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति को दे दो। यानी कि दीपक के समान मनुष्य भी स्नेह से भरा हुआ है। प्रत्येक मनुष्य को एक साथ आगे आकर समाज कल्याण के लिए कार्य करने चाहिए। तो ये तो थी एक दीप अकेला इसकी व्याख्या। मुझे आशा है कि आपको यह व्याख्या समझ आ गई होगी। धन्यवाद।